आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, हम पढ़ रहे थे एक पाठ जिसका शीर्षक है हामिद खान और यह पाठ कक्षा 9 की पुस्तक संचयन से लिया गया है और इस पाठ के लेखक एस के पोट्टेकाट जी हैं। अभी तक हमने इसका पहला भाग पढ़ लिया है और इस पाठ में लेखक ने हमें बताया है कि जब वो एक बार तक्षशिला जो कि पाकिस्तान में स्थित है वहाँ के खंडरों को देखने गए तो वहाँ पर किस प्रकार के उन्हें अनुभव हुए। जब वो वहाँ पर होटल को खोजते खोजते एक जगह पर रुके जहाँ पर उन्हें हामिद खान नामक एक व्यक्ति से उनकी मुलाकात हुई और वहाँ पर जाकर उन्होंने हामिद खान के की जो दुकान थी जिसमें रोटियाँ और सब्जियाँ मिलती थी तो वहाँ पर जाकर लेखक ने भोजन भी किए। अब लेखक ने यहाँ पर बताया है कि उसने मेरी बात को बहुत ही ध्यानपूर्वक सुनकर कहा, काश मैं आपके मुल्क में आकर यह सब अपनी देखो अपनी आंखों से देख सकता। मुल्क का मतलब होता है देश। तो जब लेखक ने हमें पहले भाग में बताया था कि लेखक ने कि जब लेख हामिद खान ने पूछा कि आप एक हिंदू हैं और क्या आप मुस्लिम के घर खाना खाना खा ले, मतलब मुस्लिम की जो होटल है वहाँ पर आप खाना खा लेंगे, तो लेखक ने बड़े ही प्यार से कहा कि हम हमारे यहाँ मतलब हमारे भारत में हमारे भारत में हिंदू मुस्लिम में किसी प्रकार का कोई भेदभाव, कोई फर्क नहीं है। हमारे यहाँ सबको समान माना जाता है और अगर हमें अच्छा खाना खाना होता है और अच्छी चाय पीनी होती है तो किस प्रकार से हम अक्सर मुस्लिम होटलों में जाकर खाना खाते हैं। और जो और साथ ही साथ लेखक ने बताया कि किस प्रकार से जो मुसलमानों के द्वारा जो पहली मस्जिद का निर्माण हुआ था वह लेखक के राज्य में ही हुआ था। और जब हामिद खान ने लेखक की इन सब बातों को सुन को सुना और फिर वो कहता है, काश मैं आपके देश में आकर इन सब चीज़ों को आंखों अपनी आंखों से देख सकता। अब लेखक कहते हैं कि क्या आपको मेरी बातों पर विश्वास नहीं होता? जब हामिद खान ने ये सब पूछा, कहा कि काश ऐसा हो सकता कि आप ये जो कह रहे हैं कि आपके देश में हिंदू मुस्लिम भाई भाई हैं, तो काश मैं इन सबको अपनी आंखों से देख सकता। तो लेखक कहते हैं क्या तुम्हें मेरी बात पर यकीन नहीं है? तो हामिद खान कहते हैं कि मुझे आपकी बात पर पूरा यकीन हो गया है, पर मैं इस ईमान नहीं कर सकता कि आप हिंदू हैं। लेखक ने बताया है कि मुझे आपकी बात पर पूरा यकीन तो हो गया है, लेकिन मैं इस ईमान पर लेकिन मैं यह ईमान नहीं कर सकता कि आप एक हिंदू हैं, क्योंकि यहाँ कोई भी हिंदू का आपकी कही हुई बातों को इतने फक्र के साथ किसी मुसलमान से नहीं कहता। फक्र का मतलब होता है गर्व। तो लेखक बता रहे, लेखक ने बताया कि जो हामिद खान है वह लेखक से कहते हैं कि यहाँ पर कोई भी हिंदू आप ऐसी बातें नहीं करता जो बातें आपने बड़े ही गर्व के साथ साथ कही हुई है, और ना ही यहाँ पर कोई मुसलमान ये सारी बातें कह सकता है। उसकी नज़र में अर्थात हिंदुओं की नज़र में हम आतताइयों की औलादें हैं।
आतताइयों का अर्थ होता है अत्याचार करने वाले। तो जो हामिद खान है वह लेखक को बताता है कि यहाँ पर जितने भी हिंदू हैं उनका सोचना है कि हम जितने भी लोग हैं ये सारी आतताइयों की औलादें, मतलब हमारे पूर्वजों ने हिंदुओं पर बहुत अधिक अत्याचार किए हैं, इसलिए वह हमें बुरी नज़र से देखते हैं और हमारे भीतर भेदभाव करते हैं, हिंदू मुस्लिम में फ़र्क करते हैं। बताया है कि हमें इस हालत में अपनी आन के लिए लड़ना पड़ता है, यही हमारी नियति है। नियति का अर्थ होता है भाग्य। तो लेखक ने बता रहे हैं कि किस प्रकार से हामिद खान ने लेखक को कहा कि हमारे यहाँ के जो हिंदू हैं वह हमें इस नज़रों से देखते हैं जैसे हम जैसे हम लोग हमारे पूर्वजों ने उन पर बहुत अधिक अत्याचार किए हैं और हम उन्हीं की औलादें हैं। और इसी हालत में मतलब जब लोग हमारे लिए ऐसा सोचते हैं तो इसी हालत में ही हमें अपनी आन बान शान के लिए लड़ना पड़ता है और यही हमारा भाग्य है। लेखक ने हमें बताया किस प्रकार से हामिद खान की आवाज़ में जो उसकी सच्चाई थी वह कूट कूट कर भरी हुई थी। अब उसने पूछा, मैंने पूछा, मतलब लेखक ने अब पूछा आपका शुभ नाम क्या है? तो वो जो पठान था वह बताता है हामिद खान, जो कि इस पाठ का लेखक है, जो कि इस पाठ का शीर्षक है, सॉरी। तो लेखक ने बताया है कि जब मैंने उससे उसका शुभ नाम पूछा तो उसने कहा हामिद खान। वो जो चारपाई पर बैठे हैं वो है मेरे अब्बाजान। अब्बाजान का अर्थ होता है मेरे पिता। अच्छा, आप दस मिनट इंतजार कीजिए, सालन अभी पक रहा है। और मैं इंतजार करने लगा। लेखक कहते हैं जब मैंने उस मैंने उस व्यक्ति से, पठान व्यक्ति से उसका परिचय जानना चाहा तो उसने अपना नाम बताया हामिद खान, और वो साथ ही साथ उसने अपने पिताजी के का भी मुझसे परिचय करवाया और मुझसे कहा कि आप दस मिनट बैठिए, खाना तैयार हो रहा है, सालन अर्थात सब्जी अभी पक रही है। और लेखक वहां पर बैठकर इंतजार करने लगे। अब हामिद खान ने वहां से आवाज लगाई, अरे ओ अब्दुल। एक वहां पर एक छोकरा मतलब एक लड़का दौड़ता हुआ आया जो आंगन में चटाई बिछाकर लाल मिर्च सुखा रहा था। अब चूंकि उनका काम ही है लोगों को खाना खिलाना, उनके होटल की उनकी एक होटल है जिसमें वो लोग खाना खाना खाने का उनमें काम काम होता है, वो सब्जियां बनाते हैं, रोटियां बनाते हैं, तो इसी के लिए उनको लाल मिर्च की ज़रूरत पड़ती होगी। इसलिए उस दुकान पर, उस होटल पर जो लड़का काम करता था वो आंगन में चटाई बिछाकर लाल मिर्च सुखा रहा था। अब हामिद ने उस लड़के को आवाज़ लगाई। हामिद ने पश्तो भाषा में उसे कुछ आदेश दिया। वह दुकान के पिछवाड़े की तरफ भागा। पश्तो भाषा का मतलब होता है प्राचीन भाषा में। तो हामिद ने प्राचीन भाषा में उस लड़के को कुछ आदेश दिया और वह दुकान के पीछ, पीछे की तरफ भागा। पिछवाड़े का मतलब होता है पीछे की तरफ। अब बताया गया है वो जो हामिद खान है वह लेखक से कहते हैं, भाईजान जालिमों की इस दुनिया में शैतान भी लुक छिप कर चलता है, किसी पर धौंस जमाकर या मजबूर करके हम प्यार मोल नहीं ले सकते। आप ईमान से मोहब्बत के नाते मेरे होटल में खाना खाए हैं, ऐसी ईमानदारी और मोहब्बत का असर मेरे दिल में क्यों ना पड़े। अगर हिंदू और मुसलमान ईमान से आपस में मोहब्बत करते तो कितना अच्छा होता। धीमे स्वर में बोलते हुए वह अंगीठी से आखिरी चपाती उतार कर खड़ा हो गया। अब लेखक ने बताया कि किस प्रकार से जो हामिद खान है वह लेखक से कहते हैं कि भाईजान, ये जो जालिमों की इस दुनिया में में, में दुनिया में शैतान भी जो है वह छुपकर चलता है। हम क्यों किसी पर धौंस जमा करें, किसी को मजबूर करके हम उससे प्यार की उम्मीद करेंगे। आप तो ईमान के और मोहब्बत से ही मेरे होटल में खाना खाए हैं और ऐसी ईमानदारी और ऐसी ऐसी मोहब्बत का जो कि हमारे हिंदू मुस्लिम किसी भी धर्म में भेदभाव नहीं करती, तो ये सब का असर मेरे दिल में क्यों ना पड़े। अगर हिंदू और मुसलमान आपस में इस तरह से प्रेम से रहें तो यह कितनी अच्छी बात होगी। अब बताया गया है जो छोकरा पिछवाड़े की तरफ गया था उसने एक थाली में चावल लाकर सामने रख दिया। हामिद खान ने तीन चार चपातियां उसमें रख दी, फिर लोहे की तस्तरी में सालन परोसा। छोकरा साफ पानी से भरा एक कटोरा मेज पर रखकर चलाया। मैंने बड़े चाव से भरपेट खाया। चाव का मतलब होता है बड़े मन से। तो लेखक बता रहे हैं किस प्रकार से हामिद खान ने उस, उनका आदर सत्कार किया और किस प्रकार से उन्हें बहुत अच्छे मन से भोजन करवाया और लेखक ने बड़े ही मन से भरपेट खाना खाया। अब जब लेखक ने अपना खाना खत्म कर लिया तो लेखक पूछते हैं कितने पैसे हुए। जेब में हाथ डालते हुए लेखक हामिद खान से पूछते हैं। अब हामिद खान मुस्कुराते हुए कहता है, मुस्कुराते हुए हामिद खान ने मेरा हाथ पकड़ लिया और बोला, भाईजान माफ कीजिएगा, पैसे नहीं लूंगा, आप मेरे मेहमान हैं। तो लेखक ने हमें बताया कि किस प्रकार से जो लोग होते हैं वह किस प्रकार से मेहमान नवाजी अदा करते हैं। कि जो लेखक जब हामिद खान के जो कि दूसरा देश दूसरे धर्म का व्यक्ति है उससे किस प्रकार से प्रेम भरी बातें करता है तो वो व्यक्ति भी लेखक को आदर सम्मान देने लगता है और कहता है कि भाईजान मैं आपसे पैसे नहीं लूंगा क्योंकि आप हमारे देश के और मेरे मेहमान हैं। अब लेखक हैं वह कहते हैं मेहमान नवाजी की बात अलग है, एक दुकानदार ने के नाते आपको खाने के पैसे लेने पड़ेंगे, आपको मेरी मोहब्बत की कसम। अब जो लेखक हैं वह हामिद खान से कहते हैं वो जो मेहमान नवाजी वाली बात है वह बहुत अलग है, आप एक दुकानदार हैं और इसके नाते आपको आपको खाने के पैसे लेने ही पड़ेंगे, आपको मेरी मोहब्बत मेरे प्रेम की कसम। एक रुपया के नोट को मैंने हामिद खान की ओर बढ़ाया, वह सकुचा रहा था, उसने वह रुपया लेकर फिर मेरे हाथ में रख दिया। और, और जब लेखक ने उसको कहा कि तुम्हें मेरी कसम है तुम्हें रुपया पैसे लेने पड़ेंगे, और लेखक ने एक रुपये का जो नोट था वह हामिद खान को बढ़ा दिया था। क्योंकि यह बात बहुत पुरानी, इसलिए उस वक्त एक रुपये का भी बहुत महत्व होता था। तो जो हामिद खान है वह पैसे को लेकर सकुचा रहा था, उसने वह लेखक से वह रुपया लिया और वापस से लेखक के ही हाथ में रख दिया और इस प्रकार उसने लेखक के जो कसम थी उसका भी मान रखा। और फिर लेखक को वापस पैसे करते हुए कहता है कि भाईजान मैंने खाने के पैसे आपसे ले लिए हैं, मगर मैं चाहता हूं कि यह आप ही के हाथों में रहे। जब आप पहुंचे तो किसी मुसलमानी होटल में जाकर इस पैसे से पुलाव खाएं और तक्षशिला के भाई हामिद को याद करें।
तो लेखक ने बताया है कि जब कि वो जब वो हामिद खान लेखक से पैसे ले लेता है और बाद में उन्हें पैसे वापस करते हुए कहता है कि मैंने आपके खाने के पैसे ले लिए हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप जब भी किसी, जब आप अपने शहर जाएं तो किसी मुसलमानी होटल में जाकर जब आप खाना खाएं और इसी पैसे से आप जब आप पुलाव खाएंगे और उसी प्रकार आप तक्षशिला के भाई हामिद खान को हमेशा याद करेंगे। लेखक बता रहे हैं कि किस प्रकार से जो हामिद खान नामक व्यक्ति था उसने किस प्रकार से लेखक का आदर सम्मान किया और साथ ही साथ लेखक ने भी उसको प्रेम पूर्वक उससे विदा ली। वहां से लौटकर मैं तक्षशिला के खंडहरों की तरफ चला गया। उसके बाद मैंने फिर कभी हामिद खान को नहीं देखा, पर हामिद खान की वह आवाज़, उसके साथ बिताए क्षणों की यादें आज भी ताज़ा है। लेखक बता रहे हैं कि वो हामिद खान की दुकान से फिर लौटकर तक्षशिला के खंडहरों को देखने के लिए गए, चूंकि वहां पर वह तक्षशिला के खंडहरों को देखने ही के लिए ही गए थे और फिर उसके बाद उन्होंने हामिद खान को कभी नहीं देखा, लेकिन उसकी जो आवाज़ थी, उसके साथ लेखक ने जो पल बिताए थे वो उन्हें आज भी याद है। उसकी वह मुस्कान आज भी मेरे दिल में बसी है। तक्षशिला के सांप्रदायिक दंगों की चिंगारियों की आग से हामिद और उसकी वह दुकान जिसने मुझे भूखे को दोपहर में छाया और खाना देकर मेरी क्षुधा को तृप्त किया था, बची रही। मैं यही ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ। क्षुधा का मतलब होता है भूख और तृप्त का मतलब होता है उन्हें किस प्रकार से संतुष्टि दी। तो लेखक बता रहे हैं कि किस प्रकार से जब वो वहां पर वहां उन्हें, उन्हें हामिद की आवाज़ और उसके साथ बिताए क्षण हमेशा याद रहेंगे और हामिद खान की वह मुस्कान आज भी लेखक को याद है। और जब लेखक ने अखबारों में सुना कि किस प्रकार से तक्षशिला में सांप्रदायिक दंगे हो रहे हैं, तो लेखक के मन में एक डर आ गया, एक आशंका आ गई कि कहीं इन सांप्रदायिक दंगों की चिंगारियों से हामिद की और उसकी दुकान ना जल जाए और जिस दुकान ने मुझ भूखे को दोपहर में भोजन कराया और मेरी भूख को मिटाया और मुझे आत्मसंतुष्टि दी। और भगवान से लेखक भगवान से प्रार्थना करते हैं कि हे ईश्वर, मेरी आपसे यही कामना है कि वह हामिद की जो दुकान है वह सही सलामत बची रहे। तो इस पूरे पार्ट में हमने जाना कि किस प्रकार से लेखक एक अनजान व्यक्ति के व्यक्ति से मिले और उन्हें किस प्रकार से उससे आत्मीयता आत्मीयता मिली और उससे भावनात्मक लगाव हो गया। और साथ ही साथ जो वो व्यक्ति था जिसका नाम हामिद खान था, वो भी लेखक का उसने भी बड़े आदर सम्मान के साथ स्वागत किया था। तो अब हमारा यह भाग यहीं पर समाप्त होता है। धन्यवाद।
Class 6-12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।